और इस बिक्रम को बीच बनी मजा कर इसके टुक्रे टुक्रे कर दू महराज आपके राज में सत्त की हार हुई है और असत्त जीता है नहीं बिक्रम मैं एक चक्कर वर्ति राजा हूँ महराज मेरी बाद तो सुनो मैं आपके फैसले को सुईकार करता हूँ जो आदेश आपने जलादों को दिया है वो पूरा होगा लेकिन क्या मेरी एक अंती मिच्छा पूरी की जा सकती है हाँ बोलो और मेरी अंती मिच्छा ये है कि मैं भरे दरवार में अपने बड़े भाई को अपना राजा मानते हुए सब के सामने एक सलहा देना चाहता हूँ उसके बाद वह आप मुझे मौत के घाट उतार देना बोलो क्या है बस महराज आप मेरे बड़े भाई और मैं आपका छोटा भाई हूँ आपके चर्नों की सोगंद खाके कह रहा हूँ कि मैं बिल्कुल नर्दोस हूँ और जो भी दोस है वो इस पापन का है इस डायन का है लेकिन इसके बावजूद भी अगर मुझे आपने सजा दी है तो मैं फासी के फंदे को भी गले लगाने के लिए तयार हूँ लेकिन मरने से पहले मेरी एक विंती सुईकार करीए इसकी क्या विंती सुनते हो गलती सुना देगा बोलो इर आज का बोल्या और याद राखिये क्या ये रबिक्रम वाई का अर हे मैं फिल हे सरदारी बात अच्छी लगे तो फिर ताली बजा के इस बिक्रम का सम्मान बढ़ाना सुनने के बाद क्यों अर दुनिया में तक हो देगा तने बेहम लुगाई का अर आज का बोल्या याद राखिये इस बिक्रम वाई का दुनिया में तक हो देगा तने बेहम लुगाई का देहम लोगाई का करे करम का अंजाम अगर तुने नहीं भोगा कीड़े पड़ पड़ के नहीं मरी जा एक ना एक दिन तेरा भंडा फोड़ होगा तेरी सारी दुनिया जाने भरत्री तेरी कहानी ने ठीक मुकदमा त्यार करया तेरी बिंग लालानी ने अरे कुछ ते कह दी नगर सेठ ने कुछ कही से ठानी ने और हाथ पकड़के काड्या भावी इस मानस गानी ने और सुत्त आत्मा वाले ने और सुत्त आत्मा वाले ने करम कसाई का दुनिया में देखो देगान वहम लुगाई का वहम लुगाई का लालालाला लालाला लालाला ला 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 अरा राम करे तेरी पिंग लाने नाग डासियो मैं तो रोम था चाल पढ़िया तम दोनों हासियो और मैं कर रहा था अंधेरा तेरे गी के चासियो मेरी पियाबान की त्यारी तू तेरी बहुँ बासियो और औरो को ते बेरा हो से और रोने के पेरा हो से पीर पराई का तू ज़ाँ में तेर बोल देगा जन वहमलो काई का और मेरी पाटाने मेरी पाटाने मेरी पाटाने याद करके रोयाकारी ये रोयाकारी ये रोयाकारी ये शुपने में भी ना दीखूंगा मने डोयाकारी ये डोयाकारी ये ये में कर र्या था भीड महल में तू सोयाकारिये, सोयाकारिये, अपनी इज़त, घर की इज़त के रोहाता, खोयाकारिये, खोयाकारिये, कया करे से कटे जाट का, रोशी खेनाई का, दुनिया में पे घो देगा, बन बहम लुगाई का, बहम लुगाई का, महाराज, मेरा अन्तिम प्रणाम सोयाकारिये, अन्तिम बार आपको नमस्ते कर रहा है, हाँ सुनो, मैं मानता हूँ, तू मेरा छोटा बाई है, और जो मेरे दिल में है, हिर्द में है, आज मैं कुछ कहूँ, तो बात मानेगा, महाराज, अगर कुछ और भी कहना हो, तो जरूर मांगों, मान लो, अब भी वक्त है, कुछ नहीं बिगड़ा है, सब कुछ समालोंगा मैं, तुम सिर्फ एक बार, सिर्फ एक बार, अपनी भावी से माफी मान लो, चल मांग ले, मैं तो नरम सभाव की, हाँ, महाराणी तो बहुत नरम सभाव की है, आपको पता है न अगर सेट, बोलने में लज्जा नहीं आ रही तुझे, नहीं महाराज, मुझे लज्जा आती है, रात में आती है, तिन में नहीं, यानि कि आपकी नजर में बात ये है, कि आपको कहीं न कहीं भाई की भी मेर आ रही है, दर्द हो रहा है, बहुत ज़्जा दर्द हो रहा है, और आपका कहना ये है, कि मैं माफी मांग लो, सिर्फ एक वार, किस से माफी मांगू माराज, तुमारी बड़ी भावी है, महराज पिंगला नहीं हमारा छोटा भाई है यह मैं आपसे माफी मांगो हां माफी माफ कर दूगी जा लग्जा नहीं आरी तुझे तुझे आरी है लग्जा शरम नहीं आरी तुझे पापन डैन डंकनी तुझे इस घर का सच्छा नॉसकर करो हैंगी अगर अगर मेरा भाई है मैं फांसी पर चड़ जाओंगा मुझे कोई दिकल अगर मेरा भाई है तो दो थपड मार दे एक बैस के दो मार दे बस माराज इसकी कोई गलती नहीं है और गलती होती भी जब नहीं मार थैं आप तो मुझे माराज लड़ ली हूँना बहार अरचो का चाकू छुरी काल की मारी बिक्रम के सिर के उपर सिला टेक दी बहारी बिक्रम के ये लकाल जे मैं लिखी धरी से सारी बिक्रम के गेर जात की ओ गेर जात की चिम ल्यादी यारी बिक्रम के मांगेरा में जमाना को ना मांगेरा में जमाना को ना सरम सचाई का दुनिया में दे खोदे गार बहम लुगाई का बहम लुगाई का बना जिका बोल्या याद राखिये बिक्रम भाई का दुनिया में दे खोदे गार बहम लुगाई का